Hello dear students, subscribe the channel and touch the bell icon for notification. Today, we shall start the next part of the lesson, shown in the title of this video. For watching this video, please read your lesson from your textbook. Okay, now, let's start. अब नेचरल हरीटेशन में सबसे पहला है लेंड्सकेप्स. लेंड्सकेप के बारे में आपको पूछा जाएए तो आपको सीधी सीधी पहली लाइन लिख दीनी है, बीना सोचे, बीना समझे क्या बे, हिमालया इस दे लेंड्सकेप, biggest landscape. देखो, beautiful landscapes are generally formed due to the different sets of land. एकदम सीधी प्लेइन, कोई उबडखाबड़ इसी जमिन नहीं है, सीधी प्लेइन है तो उसमें कोई लेंड्सकेप नहीं बनेंगे, पर इंडिया की लेंड्ना कहीं परवत आते हैं, कहीं सारी वेल्डिस आती हैं, कहीं जगाओ पर एक दो फ्लैट सर्फेस हैं, तो इसकी वज़े से कहीं सारे landscape form होते हैं, for example, हिमालय इस लेंड्सकेप, हिमालय जो हमारा है वो बड़ा landscape है, it is end of the Indian abundantly with useful vegetation and minerals, abundantly मतलब बहुत सारी चीज़े हैं, हिमालय ने useful हमारे लिए दी हैं, उसमें सबसे पहने plants, vegetation, मतलब forest ऐसे ऐसे वहां पर हिमालय ही में हैं, जो हमें बहुत ही काम में आते हैं, और दूसरा, मिनरल से हिमालय बहुत देता हैं, फिर आगे, इस आर गिफ्ट ऑफ हमालय की गिफ्ट देख भी आप पर हैं, strange birds, कहीं सारे birds की variety है, species of birds, कहीं सारी वहां पर मिलते हैं, कहीं सारे species of animals पर अबिलेबल हैं, mountain pigs covered with snow, वाव, कितने सारे कांचन जुंकाजे, कहीं सारे इसी pigs हैं, जो 24 माई 7 बारे महिना, full year, whole year, snow से ही, लटबत, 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 अगनी पत, अगनी पत रहती है, brimming rivers, brimming का मतलब पता है, full of water, पानी से भरपूर नदिया, 12 मन, पूरे साल बहती रहती है, and forest of terra ही रिजिन के, वहाँ के forest है, जो इंडिया के contribution में, economy development के, nature की और से contribution में, बहुती बड़ा हिस्सा प्रदान करते है, फिर हिमाले में क्या है, pilgrimage places in Himalaya, pilgrimage places जहां, यात्रा करने जाते हैं लोग, वो places, जैसे कि अमवर ना थे, बदरी ना थे, केदार ना थे, आज तो youngsters भी बहुत सारे वहाँ पे जाते हैं, मैं Facebook, Instagram पर वगेरे पे देखता रहता हूँ, तो कहीं सारे students, मेरे भी कहीं सारे students वहाँ पे चाह के आएं, मैं अभी नहीं गया हूँ, हाँ, Himalaya में बहुत रहा हूँ, पर यहाँ था कहीं अभी नहीं पहुंचाओ, तो some mix like Nanda Devi also Himalaya, Nanda Devi जैसे ही बड़ा ही summit, summit मतलब hill, हो भी Himalaya में है, Since ancient time, Himalaya has a greater importance for India, India में Himalaya ने, अपना खुद का importance बहुत ही रखा है, एक बात ब्यान में रखो, आपको यहाँ question आ सकता है, है दो मार्क के लिए, हाँ, कि Himalaya has a greater importance for India, give reasons, तो यहाँ आप reasons ऐसे, दे सकते हुई है, सारा reasons है, ठीक है, reverse, अब reverse के बारे में जानें नहींगे, हम natural heritage के बारे में जान रहे हैं, उसमें reverse, reverse have been providing natural waste, since ancient time, पूरा में समय से, reverse हमें क्या देती आ रहे है, natural waste, मतलब ऐसे natural रास्ते, जिसके उपर आप बोट लेके जा सकते हैं, आपको कोई ऐसे, road बनाने की जरूरत नहीं, railroad के track बनाने की जरूरत नहीं, टेल जले, ऐसे ही, river के रास्ते ही जाया जाता था, Indian culture has flourished, तो अंदर river bank of, कोई भी Indian culture नहीं कोई भी culture flourish हुआ होगा, तो river bank के, वहाँ ही हुआ होगा, पानी है, तो ही culture develop हो सकता है, दो river है, एक Indus है, और दूसरी राभी है, यह दो river के किनारे, पूरा Indian culture flourish हुआ सवाल आ सकता है, at which river bank, Indian culture has flourished, या फिर ऐसा से बल भी आ सकता है, Indian culture has flourished on the river bank of, तो यह दो river, यह जो river से profoundly influenced the people of India, इहोंने भारती लोगों को बहुती प्रफावित किया, The rivers like Ganga, Yamuna, Saraswati, Indus, Narmada, Godauri, Krishna, कई सारी rivers हैं हमारे पास, rivers are the source of rivers, सो क्या मिलता है, सबसे पहला पीने का पाने मिलता है, दूसरा domestic use के लिए हम पाने को यूज़ कर सकते हैं, तीसरा irrigation खेती के लिए पाने को यूज़ कर सकते हैं, चोता electricity, वहां से hydro electricity भी बनाई जाती है, डेम वागेर, बिल्ड अप करके, फिर water waste भी वहाँ बनते हैं, Beside this man was dependent on river to develop industries, और कहीं सारी industries को यदि develop होना है, तो इंसान को पाने के ऊपर ही dependent रहना पड़ेगा, उसमें पहला है clay utensils, मिट्टी के बर्तन बनाने की, जो भी industries है, यदि उसे develop होना है, तो it has to be dependent on river, plastering, वहले के जमाने में, घर में ऐसा कच्चा plastering होता था, वो cow dung और मिट्टी को मिला के, तो उसमें भी पानी बहुत जरूरी है, building of houses, घर बनाने हैं, बड़ी बड़ी building बनाने हैं, या कुछ भी बनाना है, river is required, क्योंकि पानी is required, river water has made human life beautiful and prosperous, रीबर ने हमारी लाइब को बहुत ही beautiful बनाया है, बहुत ही prosperous बनाया है, landscape scenes at dawn and dusk, dawn का मतलब होता है, सुबह सुबह सुबह, early morning and dusk मतलब evening, यह दो early morning and evening, दो ऐसे time है, जब landscape scene, मतलब आप river पे जाते हो, sun एक दम बाहर निकल रहा है, या फिर sun दूग रहा है, तो that is very fascinating scene, तो वो किसे fascinate करता है, किसे attract करता है, तो सबसे पहला लिखा है, यहाँ पर these are source of inspiration for artists, कहीं सारे से artists है, जिसे यदि कोई painting बनाना है, कोई natural painting बनाना है, sunrise का या sun set का यदि painting बनाना है, तो उसे प्रभावित करने में, river का बड़ा महत्व है, importance है, तो यह सबस प्या सकता है, the lives of people by developing the aesthetic sense, aesthetic sense वहाँ है, बहुत इंडेवलोप होती, एक beautiful sense, आपको beauty यदि, aesthetic का मतलब ही यह होता है, यदि आपको beauty को observe करना है, तो यह sunset and sunrise का जो time है, तो यह करने में, बहुत नह कर दो आते हैं, कर दो यो उसे प्रफ्याटी यह जबीजरोप प्रफिको कर दो खब भाब स्वेशने का जो वाह जो, आपको आपको एजयो, आपको यह बूह उन्हांस्तुछ एफिंग, in the next part of this lesson or a new lesson subscribe to this channel like this video and share it with your friends don't forget to touch the bell icon for notifications of new videos till then it's goodbye from bram school